Hello student, welcome to NP Educator. I am Mrs. Pooja Dhurve and today we are going to see question answer of reading A unit 1 the jamun tree. हमने जामुन ट्री को पढ़ लिया है और आज हम उसके आगे उसके क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे, है ना। तो हमने जामुन ट्री जब लेसन पढ़ा था तो हमने जाना कि जो जामुन ट्री है वो बहुत यूज़फुल है हम सभी के लिए और उन बच्चों के लिए, क्योंकि पेड़ से हमें बहुत कुछ मिलता है, है ना। आप पढ़े हैं तो आप जानते हो। तो आज हम आगे देखेंगे क्वेश्चन आंसर। सो इसमें सेवन क्वेश्चन आंसर है और हम पूरे क्वेश्चन आंसर्स और इवन जो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो मोस्टली एग्ज़ाम में पूछा जाता है, हम उन क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे। Okay, so first question is describe the jamun tree in at least five sentence, है ना। This is the first question, describe the jamun tree in at least five sentence. तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे? So you can write the jamun tree stands tall and straightly with dark green leaves and trailing branches, है ना। आप जानते हो कि जो जामुन ट्री था वो बहुत ही बड़ा था और उसके जो लीव्स थे वो बहुत डार्क ग्रीन थे और उसके ब्रांचेस काफ़ी फैले हुए थे। The jamun tree was source of joy to the children, और बच्चों के लिए वहाँ खेलने में उनको बहुत काफ़ी मज़ा आता था। The jamun tree was home to many creatures including hawk, kite, sparrow, ants etcetera. Jamun tree जो था वो बहुत सारे एनिमल्स के लिए, जो नेचुरल क्रिएचर्स है उनके लिए वो घर था। Jamun tree provided sweet syrupy fruits, और जामुन ट्री से हमें कैसा फ्रूट मिलता था? श्रिपी मतलब जूस वाला, जैसे जामुन ट्री का हम फल खाते थे, है ना, आप जानते हैं। तो in this way you can write five, at least five sentence about jamun tree. तो इस तरह आप जामुन ट्री के बारे में फाइव सेंटेंस लिख सकते हैं और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से याद कर लेंगे। Now we will see second question. Second question is what are the options Rinki, Jonak, Mompi and Tinky through Tinky thought for getting wood for Majhi. वो उनके लिए उनके पास क्या ऑप्शंस था? माझी, माझी मतलब आप जानते हो क्या होता है, जिसमें लकड़ियाँ जलाते हैं, तो उसके लिए उन क्या सोचते थे? तो आप हम इसका आंसर इस तरह लिख सकते हैं। So you can write the options Rinki, Jonak, Mompi and Tinky thought for Majhi was entirely gathering small pieces of woods fallen from the tree. सबसे पहले तो लोग ये सोचे थे कि सब जो पेड़ों से जो छोटे-छोटे लकड़ियाँ नीचे जो गिरती है उसे इकट्ठा करके वो माझी बना लेंगे। But later when they wanted big majhi they decided to cut the jamun tree. लेकिन वो इस साल वो बहुत बड़ा माझी बनाना चाहते थे, इसी वजह से उन्होंने क्या सोचा कि इस बार हम जामुन के पेड़ को काट देते हैं, उसके ब्रांचेस को काट देते हैं। तो ये उन्होंने डिसाइड किया था। तो in this way you can write second answer. इस तरह आप सेकंड आंसर लिख सकते हैं। Now we will see third question, and third question is what changed Rinki enthusiasm for cutting the jamun tree. Rinki का जामुन पेड़ काटने का जो तीव्र इच्छा थी वो कब बदल गई, ये आपको यहाँ पर लिखना है। मतलब वो रिंकी ने डिसाइड किया था ना कि हम लोग जामुन के पेड़ को तोड़ेंगे, तो फिर वो कि-, किस तरह बदल गया, वो उसकी जो सोच थी वो कैसे चेंज हो गया। तो आप इसका आंसर जानते हो कि जैसे ही वो पेड़ पर चढ़ता है तो वो बहुत कुछ देखता है। तो आप उसका आंसर लिख सकते हैं। When Rinki climbed on one of the top branches, he saw nest and two young hawk kites, a hole which was home for a squirrel, and the tree was house for many more creatures. So in this way they realized. तो उसको कैसे रियलाइज्ड हुआ, जब वो ऊपर पेड़ पर चढ़ा तो उसने देखा कि टॉप के ब्रांचेस पे दो छोटे से हॉक काइट्स के बच्चे एक घोंसले में थे और एक होल था उस पेड़ पर जहाँ पर स्क्वायरल रहते थे। तो इसी तरह बहुत से एंट था वहाँ पर, तो बहुत सारे, अ, क्रिएचर्स के लिए वो घर था। तो वो सोचा कि अगर हम इस पेड़ को काट देंगे तो वो बेघर हो जाएँगे। इस वजह से उन्होंने अपना माइंड को चेंज किया और उसको रियलाइज्ड हो गया कि उसे ये पेड़ नहीं काटना चाहिए, ब्रांचेस को नहीं काटना चाहिए। So you will write this answer like this. Okay, now we will see fourth question. So fourth question is, what are the two things they had been cutting from the jamun tree? तो आपको बताना है कि jamun tree से वो दो अच्छी चीज़ें जो उन, वो वहाँ से उन जिस jamun tree से उनको मिलता था। तो क्या-क्या मिलता था वो अच्छी वस्तुओं के बारे में बताओ जिस जो उसे jamun tree से मिलता था। तो क्या मिलता था, बहुत अच्छे से जानते हो। सो उसका आंसर आप लिखेंगे, jamun tree provided fruits, shadow, was home to dozens of dozen of creatures including ants, hawk, sparrow. It was not only home for these creatures but also provided food for them. मतलब उनको हम जानते हैं कि पेड़ से फ्रूट्स मिलता था, शैडो मिलता था और बहुत सारे क्रिएचर्स के लिए वो घर था, है ना, जैसे एंट, हॉक, स्पैरो के लिए। सो it, तो आप लिख सकते हैं it was not only home for this creature but also provided food for them. और उनके लिए घर ही नहीं, सब साथ ही साथ उनको क्या प्रोवाइड करता था, फूड भी प्रोवाइड करता था। सो ये टू ये गुड थिंग्स है जो हमें jamun tree से मिला। So you will write this answer like this. Now we will see fifth question.
So fifth question is why did Rinki, Jonak, Mompi and Tinki wanted to have a big Maji? Rinki, Jonak, Mompi और टिंकी क्यों चाहते थे बहुत बड़े मैगी, अ, माजी बनाने के लिए? ओके, सो आप लिख सकते हैं Rinki, Jonak, Mompi and Tinki wanted to have a big Maji because Bihu fast festival was fast approaching, क्योंकि बिहू फेस्टिवल जल्दी ही आने वाला था। तो इस साल वो सोचे बच्चे लोग कि वो बहुत बड़ा माजी बनाएंगे और इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करेंगे। So this fifth question is also important. ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इस क्वेश्चन के आंसर को ज़रूर याद करेंगे। Okay, so this are the five important question of this chapter. आप इस, इस क्वेश्चन आंसर्स को अच्छे से याद कर लेंगे। Even you can write this question answer in your copy. Okay, so I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि आप लोग हमेशा रिक्वेस्ट करते हो क्वेश्चन आंसर्स के लिए, तो मैं ये क्वेश्चन आंसर्स के लिए वीडियो बनाती ही हूँ। So you subscribe my channel, like this video and also share this video with your friends. अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करिए ताकि वो भी अपना वर्क कंप्लीट कर सके। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, और एक और चीज़, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो और कोई डाउट हो तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएंगे। Okay, so we will soon meet in next video. Till then, thank you.